blueberry cheesecake खाना किस किस को पसंद है कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख करके बताना। सो, आज मेरे डैड का बर्थडे था और मैंने सोचा कि अपने पापा के लिए blueberry cheesecake बनाऊं। उन्हें चीज़ केक बहुत पसंद है बट मेरे पापा केक कट नहीं करते हैं तो इसे कट करके भी मैं ही दिखाऊंगी। सो वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करना। तो अगर आप एक किलो चीज़ केक बनाना चाहते हैं तो उसके लिए एक पैकेट जो बिस्किट है वो इनफ है। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है डाइजेस्टिव बिस्किट जो कि बीस रुपये का एक पैकेट आता है, बट मैं यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा बना रही हूँ इसलिए मैंने दो पैकेट का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो मारी बिस्किट का इस्तेमाल भी कर सकते हैं या ओरियो बिस्किट का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, बट अगर आपको एकदम बेकरी स्टाइल बनाना है, एकदम बढ़िया टेस्टी blueberry cheesecake, तो आप इस तरीके से हल्का डाइजेस्टिव बिस्किट का इस्तेमाल करें, बहुत टेस्टी बनता है और जो डायबिटिक पेशेंट है वो भी खा सकते हैं। तो सारे बिस्किट को तोड़ करके हमें एक मिक्सर जार में डालना है और इसे अच्छी तरीके से ग्राइंड करना है। अब बहुत ज़्यादा ग्राइंड मत करना क्योंकि बहुत ज़्यादा ग्राइंड करेंगे एकदम पाउडर फॉर्म में बदल जाएगा। तो आप चाहें तो किसी क्रशर से इसे क्रश कर लीजिए या किसी जिपलॉक बैग में डाल करके भी इन्हें क्रश कर सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे बटर। तो पचास ग्राम मैंने इसमें बटर ऐड कर दिया है और बटर डाल करके हमें अपने हाथों से इन्हें मिक्स करना है और जो बड़े-बड़े बिस्किट के पीसेस हैं ना उसे हाथों से आप चूरा कर सकते हैं, एकदम परफेक्टली हो जाएगा। अगर आप इसे बहुत ज़्यादा पीस देंगे तो उतना अमेजिंग टेस्ट नहीं आएगा। अब यहाँ पर एक इस तरीके से मोल्ड लेना है, जो मैंने इसके ऊपर बटर पेपर लगा दिया है, उसके ऊपर हमें इसे स्प्रेड करना है। अच्छी तरीके से चारों तरफ फैला देंगे ताकि जब ये अच्छे से सेट हो तो बहुत ही अच्छी तरीके से ये जम जाए और आपस में ये जो नीचे का बेस है वो रेडी हो जाए। तो चारों तरफ अच्छी तरीके से स्प्रेड करेंगे, इवनली स्प्रेड करना है और प्रॉपरली हम इसे चारों तरफ से सेट कर लेंगे। ये देखिए एकदम बढ़िया। अब एक बोल लेंगे, इसमें हमें डालना है चीज़ क्रीम। तो 200 ग्राम हमने यहाँ पे चीज़ क्रीम का इस्तेमाल किया है क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया एक किलो बना रहे हैं हम, तो यहाँ पे 200 ग्राम का इस्तेमाल करेंगे। अगर आप ज़्यादा बना रहे हैं तो ज़्यादा चीज़ क्रीम का इस्तेमाल करिए। साथ ही में हम इसमें ऐड करेंगे शुगर पाउडर 100 ग्राम के करीब। तो थोड़ा-थोड़ा करके हम इसमें शुगर पाउडर ऐड करेंगे, अच्छी तरीके से इसे व्हिपिंग मशीन से व्हिप कर लेंगे। एकदम क्रीमी टेक्सचर इसका होना चाहिए। आप चाहें तो यहाँ पर आइसिंग शुगर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और इसी स्टेज पे ना आप क्या करिए, थोड़ा-थोड़ा इस पे शुगर पाउडर ऐड करते जाइए, इन्हें अच्छी तरीके से व्हिपिंग मशीन से व्हिप करते जाइए ताकि एकदम परफेक्टली ये रेडी हो जाए। एकदम इसका टेक्सचर क्रीमी होना चाहिए। शुगर की क्वांटिटी आप थोड़ा सा कम ज़्यादा भी कर सकते हैं क्योंकि बहुत लोगों को मीठा पसंद होता है। तो ये देखिए एकदम परफेक्टली क्रीमी टेक्सचर इसका रेडी हो गया है। सेकेंड स्टेप में हम व्हिपिंग क्रीम को अच्छी तरीके से व्हिप करेंगे। तो हमने यहाँ पे जो शुगर जिसमें पहले से ही रहता है वो वाले व्हिपिंग क्रीम का इस्तेमाल किया है। तो 200 ग्राम हमने यहाँ पे व्हिपिंग क्रीम लिया था, अच्छी तरीके से इसे व्हिप कर लिया है। अब इसी में हमें ऐड करना है चीज़ क्रीम का मिक्सचर और अच्छी तरीके से चीज़ क्रीम डाल करके हमें इसे भी अच्छी तरीके से व्हिप करना है। और आप चाहें तो यहाँ पर जो भी आपको फ्लेवर पसंद है या फिर आप थोड़ा सा ब्लूबेरी का जो मिक्सचर है वो ऐड करना चाहें तो इस स्टेज पे ऐड कर सकते हैं। तो इसका भी टेक्सचर आप देख सकते हैं एकदम क्रीमी होना चाहिए। और ना आप इसे ओवर व्हिप मत करना, बस इसे जैसी दोनों तरफ अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएगा हमें इसे यहाँ पर बंद कर देना है। तो ये देखिए मैंने इस क्रीम को ना पाइपिंग बैग में फिल कर लिया है और इस मिक्सचर को ना मैंने सेट होने के लिए साइड में रखा था, फ्रिज वगैरह में नहीं रखा था। आप चाहें तो फ्रिज में भी रख सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी थोड़ी सी ठंड है तो ये अपने आप जम जाएगा। तो यहाँ पर इस तरीके से मैं क्या करूँगी, चारों तरफ से इस क्रीम को लगा दूँगी। अब मैं आपको इसे बनाने का बहुत ही बढ़िया सा तरीका बता रही हूँ। तो पहले क्या करना, इस तरीके से क्रीम को पतला सा एक लेयर लगा देना कुछ इस तरीके से। उसके बाद पैलेट नाइफ से चारों तरफ अच्छे से स्प्रेड करना, ताकि जो चारों तरफ से जब ये फैल जाएगा उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे स्पॉन्ज केक। तो मैंने यहाँ पे क्या किया था ना, स्पॉन्ज केक पहले से बना करके रखा था वनीला फ्लेवर का, और आप देख सकते हैं इसमें कोई भी हार्ड जो पार्ट है वो बिल्कुल नहीं है। आप चाहें तो यहाँ पर स्पॉन्ज को अगर नहीं भी लगाना चाहें तो मत लगाइए, बट मैंने लगाया है ताकि इसका टेक्सचर और अच्छा हो जाता है और ये सेट प्रॉपरली हो जाता है, इसलिए मैंने लगाया है। फिर से इसके ऊपर हमने चीज़ क्रीम का जो मिक्सचर है चारों तरफ लगा दिया है और पैलेट नाइफ से हम फिर से अच्छी तरीके से इसे स्प्रेड करेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से, तो एकदम परफेक्टली हमने इसे चारों तरफ अच्छी तरीके से स्प्रेड कर दिया है और ऊपर से अच्छे से क्लीन कर लेंगे। अब हम इस पर ऐड करेंगे ब्लूबेरी का मिक्सचर। तो इस मिक्सचर को आप घर पे ही बना सकते हैं, ब्लूबेरी और शुगर को ऐड करके थोड़ा सा लेमन जूस डाल करके अच्छी तरीके से आप इन्हें जैम का इस तरीके से टेक्सचर दे सकते हैं, या इसका पैकेट आपको मार्केट में मिल जाएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से इन्हें परचेस भी कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे तीन से चार चम्मच के करीब ब्लूबेरी का मिक्सचर डाला है। अगर वेट में देखें तो हंड्रेड ग्राम हमने इसमें ब्लूबेरी का मिक्सचर डाला है। अच्छी तरीके से टैप करेंगे और फटाफट से ना इसे फ्रिज में रख देंगे लगभग तीन से चार घंटों के लिए, ताकि अच्छे सेट हो जाए। और ये देखिए एकदम परफेक्टली ये सेट हो चुका है। तो अब क्या करेंगे, मोल्ड को हमने फ्रिज से बाहर निकाला है और नीचे से ये देखिए बटर पेपर भी निकल गया है। तो आप देख सकते हैं एकदम परफेक्टली ये सेट हो गया है। अब क्या करेंगे, इस मोल्ड को चारों तरफ से अच्छी तरीके से हमें पहले ओपन करना है और एक नाइफ से स्क्रैच करेंगे। ये प्रोसेस आप थोड़ा आराम से करें, क्योंकि ये प्रोसेस में अगर आपने गड़बड़ की तो ये अच्छे से निकलेगा नहीं और ब्रेक हो जाएगा। सो बहुत ही पेशेंस के साथ इस मोल्ड को बाहर निकालना है। ये रिंग वाला मोल्ड है जो कि मार्केट में आपको इजीली मिल जाएगा। और ये देखिए गाइज, वाओ, बहुत ज़्यादा अमेजिंग हमारा blueberry cheesecake ready हो चुका है। और आप इसी तरीके से और भी फ्लेवर के ना चीज़ केक रेडी कर सकते हैं। सो बहुत ज़्यादा अमेजिंग, बहुत ज़्यादा टेस्टी। अब क्या करेंगे, कट करेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया था, मैंने इसे अपने फादर के लिए बनाया है क्योंकि उनका बर्थडे था और वो केक कट नहीं करते हैं, बट इसके लेयर्स को कट करके मैं आपको दिखा रही हूँ। और ये देखिए गाइस, बहुत ही ईजिली कट गया, बहुत ज़्यादा टेस्टी, बहुत अमेजिंग। और आप इसे घर पे बनाइए अपने बजट में, तो है ना बहुत ज़्यादा टेस्टी सा blueberry cheesecake. तो और भी अमेजिंग से वीडियोस देखने के लिए Goldie's Kitchen को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें।